आपको अपना फाई एप्लीकेशन खोल लेना है और उसमें अपना जो भी एम पिन या आपका बायोमेट्रिक होगा उससे लॉगिन कर लेना। उसके बाद सिंपली आपके प्रोफाइल पिक्चर के सामने अपग्रेड का ऑप्शन दिखेगा, इसको आपको टैप कर लेना है एक बार। उसके बाद यहाँ पे आपको सारे अकाउंट टैप पता चल जाएंगे। चलिए मैं आपको बता देता हूँ। स्टैंडर्ड जो अकाउंट है वो हमारा करेंट अकाउंट है, मतलब करेंट अकाउंट है जिसमें हम अभी सारे यूजर हैं जो अपग्रेड नहीं किए हैं। तो इसमें आपको जीरो मैंने मतलब बैलेंस मेंटेन करना, मतलब मंथली कोई भी बैलेंस मेंटेन करने की आवश्यकता नहीं। और इसमें आपको इतना प्रकार का बेनिफिट मिलता है, कॉइन मिलेगा और जंप में सेवन परसेंट मिलेगा। लेकिन आप जैसे अपग्रेड करते हैं प्लस वाला में तो आपको फ्री फिजिकल डेबिट कार्ड मिलता है और टू एक्स फाइव कॉइन मिलता है। आ, बाहर में अगर आप पैसा निकालते हैं तो आपको कोई भी चार्ज नहीं लगता है, मतलब एक मंथ में आप पचास हज़ार निकाल सकते हैं। फ्री में आपको चेक मिलता है और जो जंप वाला इनका इन्वेस्टमेंट होता है वहाँ पे आपको आठ हज़ार रुपये का रिटर्न मिलता है, मतलब आठ परसेंट का रिटर्न मिलता है। और इसमें आपको मंथली दस हज़ार रुपये मेंटेन करना पड़ेगा। उसके बाद आ जाते हैं ये फाइनेट वाला। तो फाइनेट में आपको क्या क्या बेनिफिट मिलता है मैं बता देता हूँ आपको। इसमें फ्री से फिजिकल डेबिट कार्ड फ्री में मिल जाता है। और इनका जो वहाँ पे देखिए ये दो दो गुना था, यहाँ पे चार गुना फाइव कॉइन है। और यहाँ पे आप जितने भी इनके डेबिट कार्ड से मतलब खर्च करेंगे या यूपीआई से, उसमें आपको दो परसेंट का कैशबैक मिलेगा और जंप में आपको नाइन परसेंट का मिलेगा। और इसमें प्रायोरिटी कस्टमर, मतलब आपका जो भी कस्टमर सपोर्ट होगा आपके अकाउंट को ज़्यादा वैल्यूएबल माना जाएगा और आपका जो भी आ, मतलब परेशानी होगा उसको जल्दी से सॉल्व किया जाएगा। और अगर आप आ, इंडिया से बाहर निकालते रहते हैं तो इसमें आपको किसी तरह का कोई चार्ज नहीं लगेगा। उसके बाद आ जाते हैं हम लोग सैलरी अकाउंट में। तो सैलरी अकाउंट में फिर से वही दो परसेंट आपको कैशबैक मिलेगा इसका यूपीआई और डेबिट में। और ज्वाइन करने पर अमेजोन का पाँच सौ का वाउचर मिलेगा। मतलब जितने भी फाइनेट के फैसिलिटी वो सारे इसमें आपको मिल जाएंगे और कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलेंगे जिसमें आप देख सकते हैं सारा। तो अब इसको ज्वाइन कैसे कर सकते हैं, तो सैलरी ज्वाइन करने के लिए आपको अपना जो अकाउंट नंबर है आपके जो डिपार्टमेंट होंगे वहाँ पे जाकर अपडेट करना पड़ेगा और वो जैसे सैलरी क्रेडिट करना स्टार्ट करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली सैलरी में अपग्रेड हो जाएगा। <clears throat> अब अगर आप बात कर लेते हैं आ, प्लस ज्वाइन करने का या फाइनेट ज्वाइन करने का, तो इनमें इसमें ज्वाइन करने के लिए आपको सिंपली बस अपना जो मंथली बैलेंस होता है एवरेज बैलेंस उसको मेंटेन करने की आवश्यकता है और ये अकाउंट ऑटोमेटिकली अपग्रेड हो जाएगा। जैसे मान के चलिए आप यहाँ पे फाइनेट में डायरेक्ट अपग्रेड करना चाहते हैं तो आपको पच्चीस हज़ार रुपये मेंटेन करना पड़ेगा मंथली, नहीं पचास हज़ार रुपये मेंटेन करना पड़ेगा तब जाके होगा। जैसे मान के चलिए अभी मैं फाइनेट में ज्वाइन करने के लिए चलता हूँ यहाँ से, तो देख सकते हैं यहाँ पे थोड़ा लाइट हो जा रहा है, एक मिनट में थोड़ा थोड़ा, हाँ यहाँ पे देख सकते हैं आपको दस हज़ार रुपये डिपॉजिट करने बोल रहा है। जैसे आप दस हज़ार रुपये डिपॉजिट कीजिएगा तो ये आपका प्लस में चेंज हो जाएगा। फिर से आप जैसे पचास रुपये पचास हज़ार रुपये डिपॉजिट कीजिएगा तो ये आपका सिंपली यहाँ पे अपग्रेड हो जाएगा। तो बस इतना समझ लीजिए कि आपको इसको ज्वाइन करने के लिए आपको मंथली बैलेंस जो है दस हज़ार रुपये रखना पड़ेगा प्लस के लिए, और अगर फाइनेट में अगर आप रहना चाहते हैं तो इसके लिए आपको पचास हज़ार रुपये रखना पड़ेगा।
अब अभी तक तो ये नहीं पता है कि अगर मान के चलिए आपका मंथली बैलेंस कम होता है तो मे बी ये हो सकता है कि अगर आपका जो मंथली एवरेज बैलेंस होता है, मान के चलिए अभी पचास हज़ार रुपये और आप फाइनेट में चल चुके हैं, मतलब चेंज हो चुका आपका अकाउंट, तो अगर आप फिर उसके बाद अगर आपका दस हज़ार रुपये मेंटेन होता है तो मे भी आपका अकाउंट डाउनग्रेड भी हो सकता है। अभी ये पता नहीं, बस मैं अपना अनुमानित तौर पर बोल रहा हूँ, मे भी ऐसा हो सकता है। तो अगर आपको अपग्रेड करना है सिंपली अपना मंथली बैलेंस है उसको मेंटेन कीजिए, या फिर ज्वाइन दबा के और जितना भी बैलेंस यहाँ पे डिपॉजिट करने के लिए कहा जा रहा है वो कर लीजिए और आपका अकाउंट सिंपली अपग्रेड हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप अपग्रेड कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको जो अमाउंट है ये डिपॉजिट करना पड़ेगा, उसके बाद मे भी आपका अकाउंट अपग्रेड हो जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को Subscribe कर लें और हमें कमेंट में बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। एक आखिरी रिक्वेस्ट रहेगा, चैनल को प्लीज़ और प्लीज़ Subscribe कर लें।